नमस्कार, मैं Sangeeta from LearnoHub, the learning platform, जहां पढ़ सकते हो math, science, SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे NCERT solutions for class 6। Topic हमारा है our country India, question number 1 to 3। चलिए बच्चों, हमारा आज का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 हमारा है answer the following questions briefly answer करना है। इसमें फर्स्ट है यानी कि A, name the major physical division of India. Major physical division of India के बारे में हमें बताना है। तो इंडिया का फिजिकल डिवीजन अगर हम देखते हैं तो उसमें इतने वेरिएशन हैं जो आपको अदर कंट्रीज में देखने को नहीं मिलते हैं। अगर किसी को आइलैंड देखना है यहीं देख सकते हैं, माउंटेन्स देखने हैं यहीं देख सकते हैं, प्लेन्स देखने हैं यहीं देख सकते हैं, कोस्टल एरियाज देखने हैं वो भी यहीं देख सकते हैं। तो इंडिया के फिजिकल डिवीज़न की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे इतन-, बहुत सारे वेरिएशन हैं कि आपको उन चीज़ों को देखने के लिए कहीं और आप जाना चाहो तो जा सकते हो, बट वो सारी चीज़ें आपको अपनी इंडिया में ही देखने को मिल जाएंगी। तो, अ, फिजिकल डिवीज़न की बात करते हैं तो सबसे पहले हम ऊपर से स्टार्ट करेंगे, उसके टॉप से स्टार्ट करें-, करेंगे। फ-, सबसे टॉप पे हमारे क्या आते हैं, माउंटेन्स आते हैं। उसके नीचे आएंगे हम, ये जो हमारे पार्ट है ये सारा हमारा माउंटेन वाला पार्ट हो गया। फिर इसके नीचे हम आएंगे, यहाँ पर नदर्न प्लेन्स आ जाएगा, इंडिया के न-, का नदर्न प्लेन्स सेकेंड पार्ट हो गया ये फिजिकल डिवीजन में। थर्ड हमारा है थार डेजर्ट, थर्ड, अ, डेजर्ट भी आपको यहीं देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट हम आते हैं फोर्थ, फोर्थ हमारा क्या है, प्लेट्यू। प्लेट्यू भी हमको यहीं पे देखने को मिल जाता है। जितना ये पिंक का पोर्शन है ये हमारा हो गया पेनिनसुलर प्लेट्यू। नेक्स्ट हमारा है, अ, फोर, फिफ्थ कोस्टल एरियाज। फिफ्थ क्या है हमारा, कोस्टल एरियाज है। ये जो, अ, है, अ, स्काई ब्लू से शो हो, हुआ, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारे हो गए कोस्टल एरियाज हो गए, क्योंकि ये जो पोर्शन है ये सी से घिरा हुआ है, तो ये वाला पोर्शन हमारा कोस्टल एरियाज हो गए। अ, देखो आपको कोस्टल भी यहीं देखने को मिल जाएंगे, कोस्टल एरियाज। नेक्स्ट उसके बाद सिक्स हमारा है द आइलैंड्स। आइलैंड्स जो हमारे हैं, अ, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, द, अ, दीव, ये सारे जो हमारे, अ, आइलैंड्स हैं, तो आइलैंड्स भी आपको यहीं पे देखने को मिल जाएंगे। तो सिक्स हमारा हो गया आइलैंड। आइए आंसर देखते हैं। The major physical division of India are the Himalayas first है, second the northern India Indian plains, third the Thar desert, fourth the peninsular plateau, fifth the coastal plains and six है द आइलैंड्स। तो ये हमारे हो गए major physical division of India. चलिए बच्चों हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 का बी। बी हमारा है India shares its land boundaries with 7 countries, name them. India जो है वो 7 कंट्रीज के साथ लैंड बाउंड्री शेयर करता है, उनके नाम बताना है। क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, 7 कंट्रीज जिनके साथ इंडिया लैंड बाउंड्री शेयर करता है, लैंड बाउंड्री ध्यान दीजिएगा लाइन पे, लैंड बाउंड्री जिनके साथ शेयर करता है इंडिया, उनका नाम बताना है। चलिए आइए देखते हैं, हम स्टार्ट करेंगे इसे नॉर्थ वेस्ट की तरफ से चलेंगे ईस्ट की तरफ।
चलिए देखते हैं। सबसे पहले आता है पाकिस्तान। पाकिस्तान के साथ इंडिया लैंड बाउंड्री शेयर करता है। पाकिस्तान के बाद अफगानिस्तान आपको दिख रहा है यहाँ कि ये तो पाकिस्तान के साथ शेयर हो रही, बट ये थोड़ा सा पोर्शन आपको ये दिखेगा, ये इधर आई है और ये यहाँ से ये अफगानिस्तान के साथ भी लैंड बाउंड्री शेयर होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं, थर्ड हमारा है चाइना। चाइना के साथ लैंड बाउंड्री शेयर होती है। फिर उसके बाद हम देखेंगे फोर्थ, फोर्थ है नेपाल। नेपाल के साथ हमारी लैंड बाउंड्री शेयर हो रही है। फिर फिफ्थ है हमारा भूटान। भूटान के साथ लैंड बाउंड्री शेयर होती है। सिक्स है हमारा बांग्लादेश, उसके साथ लैंड बाउंड्री शेयर होती है। अब बचा क्या, म्यांमार। म्यांमार जो है उसके साथ भी हमारी लैंड बाउंड्री जो है वो शेयर होती है। क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में है लैंड बाउंड्री जिनके साथ शेयर होती है ऐसे सेवन कंट्रीज के नाम बताने हैं। चलिए आइए देखते हैं कितने हो गए। Pakistan one, Afghanistan two, China three, Nepal four, Bhutan five, Bangladesh six and Myanmar seven. हो गई सेवन कंट्रीज। तो ये सेवन कंट्रीज हैं जिनके साथ इंडिया लैंड बाउंड्री शेयर करता है। चलिए आइए अब देखते हैं सी। सी क्या है हमारा, which two major river rivers fall into the Arabian Sea. Arabian Sea में फॉल करने वाली टू मेजर रिवर्स के नाम बताना है, टू मेजर रिवर्स के नाम बताना है। फर्स्ट इसमें क्या है, नर्मदा एंड तापी, ये दोनों ही वेस्टर्न घाट की रिवर्स हैं। तो नर्मदा एंड तापी ये दोनों रिवर्स ऐसी हैं जो कि फॉल करती हैं कहाँ, अरेबियन सी में फॉल करती हैं। नेक्स्ट हम आते हैं डी। डी हमारा है name the delta formed by the Ganga and the Brahmaputra. नाम बताना है डेल्टा का जो कि बनता है गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा से। गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा ये मिल के बनाती हैं सुंदरबन डेल्टा। कौन सा डेल्टा बनाती हैं? सुंदरबन डेल्टा। वर्ल्ड का सुंदरबन डेल्टा जो कि गंगा और ब्रह्मपुत्र मिलके बनाती हैं, ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेल्टा है। और इस, इसका अगर शेप हम देखें तो ट्रायंगल शेप में है। ट्रायंगल शेप में बना हुआ ये डेल्टा है जो कि गंगा ब्रह्मपुत्र मिलके बनाती है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेल्टा है। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का ई। ई हमारा है how many states and union territories are there in India, which states have a common capital. Question क्या है, क्वेश्चन के टू पार्ट्स हैं। फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, फर्स्ट पार्ट कह रहा है कि इंडिया के number of states and number of union territories बतानी है, और सेकंड पार्ट कह रहा है कि कॉमन कैपिटल वाले स्टेट का नाम बताना है। तो फर्स्ट पार्ट की बात करें तो नंबर ऑफ स्टेट्स हमारे यहाँ है 28, there are 28 states and 8 union territories. ये फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट पार्ट क्या है कि स्टेट्स के नाम बताने जिनकी कॉमन कैपिटल है, तो वो स्टेट्स हैं पंजाब एंड हरियाणा। पंजाब एंड हरियाणा जो है उनकी कॉमन कैपिटल है, कॉमन कैपिटल है उसका नाम आप मुझे बता दो।
जी हाँ, कॉमन कैपिटल जो है पंजाब एंड हरियाणा की उसका नाम है चंडीगढ़। चंडीगढ़ पंजाब एंड हरियाणा इन दोनों की कैपिटल है। Haryana and Punjab have the common capital. Next हम आते हैं एफ। एफ हमारा है why do a large number of people live in the northern plains. Northern plains में लार्ज नंबर में लोग क्यों रहते हैं, तो क्यों रहते हैं उसको हम जान लेते हैं। सबसे पहली चीज़ कि नदर्न प्लेन्स जो है वो फ्लैट है। फ्लैट होने की वजह से यहाँ पर लोगों का आना जाना आसानी से हो सकता है, ट्रांसपोर्टेशन आसानी से हो सकता है, लोगों के घर आसानी से बन सकते हैं। और थर्ड चीज़ है कि एग्रीकल्चर जो है वो आसानी से हो सकती है। तो ये हो गया। सेकंड रीज़न क्या है कि जो रिवर्स हैं वो अपने साथ बहुत सारा डिपॉजिट्स लाती हैं जो कि जो कि लैंड को फर्टाइल बनाते हैं। फर्टाइल लैंड की वजह से कल्टीवेशन जो है वो अच्छी तरह से हो सकता है। हमारी मैक्सिमम पॉपुलेशन जो है आ, करीब 67% जो पॉपुलेशन है वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड कामों में ही लगी है। तो इस वजह से लोगों की का जो लाइफ है वो ईजी हो जाती है। इस वजह से लोग नदर्न प्लेन्स में ज़्यादा रहते हैं। तो हमारा ये आंसर भी कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम आते हैं why is Lakshadweep known as a coral island. Lakshadweep को कोरल आइलैंड के नाम से क्यों जानते हैं? क्यों इसलिए जानते हैं क्योंकि लक्षद्वीप जो है वो कोरल से बना है। अब ये कोरल है क्या? कोरल है एनिमल्स के स्केलेटन, जो छोटे छोटे समुद्री जंतु होते हैं, छोटे समुद्री एनिमल्स जो होते हैं, जब उनकी डेथ हो जाती है तो उसके उनके जो स्केलेटन होते हैं उनके ऊपर उनके जो स्केलेटन होते हैं उसे हम कहते हैं पॉलिप्स।
Tiny and marine.
जो छोटे समुद्री जन एनिमल्स होते हैं उन, उनके जो स्केलेटन होते हैं जब वो मर जाते हैं उनके जो स्केलेटन्स होते हैं उनकी डेथ के बाद, तो उनके जो स्केलेटन्स होते हैं उन्हें कहते हैं पॉलिप्स। अब ये जो पॉलिप्स हैं ये बहुत हार्ड होते हैं, तो इसके इनके ऊपर न्यू पॉलिप्स फिर उसके ऊपर न्यू पॉलिप्स करते करते ये काफ़ी ऊंचाई पे आ जाते हैं। एक के ऊपर एक पॉलिप्स नए नए पनपते रहते हैं, तो ये काफ़ी ऊंचाई पे आ जाते हैं, उन्हीं से ये आइलैंड बना है। इसी वजह से इसे कोरल आइलैंड या लक्षद्वीप आइलैंड, मतलब लक्षद्वीप आइलैंड का नाम कोरल आइलैंड इसी वजह से है, क्योंकि जो कोरल हैं, कोरल क्या है वो समुद्री जीव हैं जो कि जिनकी जब डेथ हो जाती है तो उनके स्केलेटन पे न्यू पॉलिप्स जो हैं वो पनपते हैं और उन्हीं के एक के ऊपर एक होने की वजह से ये ऊंचाई को पा जाते हैं, जिससे ये आइलैंड बन जाता है। चलिए बच्चों देखते हैं question number two. Question number two हमारा है take the correct answer. Correct answer को टिक करना है। इसमें ए हमारा है the southern most Himalayas are known as. Southern most Himalayas को किस नाम से जानते हैं? नोन एज, ऑप्शन है ए शिवा, फर्स्ट है शिवालिक, बी सेकंड है हिमाद्री एंड थर्ड है हिमाचल। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा शिवालिक। जो सदर्न मोस्ट पार्ट है हिमालयाज का उसे हम शिवालिक के नाम से जानते हैं। नदर एंड नदर्न मोस्ट जो पार्ट है उसे हम जानते हैं हिमाद्री के नाम से, एंड जो मिडिल वाला पार्ट है उसे हम हिमाचल के नाम से जानते हैं। तो सदर्न मोस्ट पार्ट जो पार्ट है वो हमारा है शिवालिक। नेक्स्ट हम आते हैं बी। बी है Sahyadri is also known as. Sahyadri Is also known as Western Ghat. Western Ghats के नाम से इसे सह्याद्री जो है उसे हम वेस्टर्न घाट के नाम से भी जानते हैं। अब हम देखते हैं सी। सी हमारा है the Palk Strait lies between the countries. Palk Strait जो है वो किन कंट्रीज के बीच में स्थित है? वो है इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में। इंडिया के तमिलनाडु और श्रीलंका को ये जोड़ता है। पाक, जिसे कि पाक जल डमरू मध्य भी कहते हैं, हिंदी में कहते हैं पाक स्ट्रेट, जो कि इंडिया एंड श्रीलंका को जोड़ता है। इंडिया का तमिलनाडु और श्रीलंका को जोड़ता है। तो जो इसमें ऑप्शन बी है वो हमारा करेक्ट है, इंडिया एंड श्रीलंका। चलिए बच्चों हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू का डी। डी हमारा है the Indian island in the Arabian Sea are known as. Indian island जो कि अरेबियन सी में है उसे हम किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन हमारा है फर्स्ट है Andaman and Nicobar island, second है लक्षद्वीप आइलैंड एंड थर्ड हमारा है मालदीव्स। तो जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? आई थिंक बच्चों आपको इसका आंसर पता होगा कि वो क्या होगा, वो होगा second option Lakshadweep island. Lakshadweep island है जो कि अरेबियन सी में है, उसे हम अरेबियन सी वाले आइलैंड को हम लक्षद्वीप आइलैंड के नाम से जानते हैं। अगर हम इसकी लोकेशन भी देखें तो ये जैसे इंडिया का साउथ पोर्शन हो गया, इधर हमारा बे ऑफ बंगाल है, बे ऑफ बंगाल इधर है, और इस साइड पे हमारा अंडमान एंड निकोबार है, और इस साइड पे अगर हम देखें तो यहाँ पे अरेबियन सी है, अरेबियन सी में हमारा लक्षद्वीप आइलैंड जो है वो है, लक्षद्वीप आइलैंड हमारा अरेबियन सी में पड़ता है। तो अरेबियन सी वाले आइलैंड को किस नाम से जानते हैं? अरेबियन हम जानते हैं लक्षद्वीप आइलैंड। ई, अब आते हैं हम ई पर। ई है हमारा the oldest mountain range in India is the oldest mountain range India की कौन सी है? ऑप्शन देखते हैं हम। ए फर्स्ट है Aravalli, second Western Ghats and third है हिमालयाज। तो हिमालयाज और वेस्टर्न घाट जो हैं ये बाद में बने हैं। अगर हम ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज की बात करें तो वो है अरावली। तो राइट आंसर जो हमारा होगा ऑप्शन जो फर्स्ट है अरावली, वो अरावली हिल्स, वो राइट आंसर होगा, क्योंकि हिमालयाज जो हैं और वेस्टर्न घाट जो हैं वो तो बाद में बने, बट बट अरावली जो है वो ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज हमारी है। चलिए बच्चों हम देखते हैं question number three. Question number three हमारा है fill in the blanks. Fill in the blanks है, क्या करना है आपको पता है। तो मेरा पहले से फिल हो रखा है, जो ब्लू पोर्शन है ये मेरा पहले से फिल हो रखा है। चलिए अब इसमें स्टार्ट करते हैं। ए हमारा है India has an area of about, India का जो एरिया है वो कितना होगा लगभग, वो होगा 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर ये होगा। जब भी आप इस आंसर को लिखिए, चाहे फिल इन द ब्लैंक्स में आए या फिर एमसीक्यू में भी आए, एमसीक्यू में भी हो सकता है नंबर सेम दे दे, डिजिट चेंज कर दें, तो उसमें आ, लिखना है, या कोई क्वेश्चन है आपको डायरेक्ट आंसर लिखना है उसमें, इन सभी जगह जब भी आप देखोगे तो इसकी जो डिजिट है वो आपको सही लिखनी है। अगर आपने उसे सही नहीं लिखा तो वो आपका आंसर जो है वो रॉन्ग हो जाएगा। और हमेशा जब भी इसे लिखिए डिजिट के साथ लिखिए। तो 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर जो है इंडिया का एरिया है। ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं बी। बी हमारा है the greater Himalayas are also known as. Greater Himalayas जो है उसे हम किस नाम से जानते हैं? उसे हम जानते हैं हिमाद्री। हिमाद्री हिमालय की जो सबसे ऊंची चोटियां हैं, मोस्ट टॉप रेंज जो है उसकी, वो हिमाद्री में ही आती हैं। नेक्स्ट हम आते हैं सी। सी हमारा है the largest state in India in terms of area is. Area के टर्म्स में इंडिया का लार्जेस्ट स्टेट क्या है? ध्यान दीजिएगा, एरिया के टर्म्स में पूछ रहा है, तो वो है हमारा राजस्थान। नेक्स्ट हम आते हैं डी। डी हमारा है the river Narmada falls into the, इस टॉपिक पे हमने अभी पहले भी बात की स्टार्टिंग के क्वेश्चन में कि रिवर नर्मदा जो है वो कौन से सी में फॉल करती है? वो करती है अरेबियन सी। तो river Narmada falls into the Arabian Sea. Next हम आते हैं डी, डी हो गया। नेक्स्ट हम आते हैं ई। ई हमारा है the latitude that runs almost half way through India is. Latitude, कोई लैटिट्यूड लाइन है जो कि इंडिया को ऑलमोस्ट टू पार्ट्स में डिवाइड करती है, उस लाइन को हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं Tropic of Cancer. Tropic of Cancer जो है वो इंडिया को ऑलमोस्ट टू पार्ट्स में डिवाइड करती है। ये हमारे एट स्टेट से होकर गुजरती है। वो एट स्टेट्स कौन कौन से हैं? वो हैं राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश। फर्स्ट है Rajasthan, second Gujarat, third Madhya Pradesh, fourth Chhattisgarh, fifth Jharkhand, six West Bengal, seventh Tripura and eighth है मिजोरम। ये एट स्टेट से होकर ये गुजरती है और इंडिया को ऑलमोस्ट टू पार्ट्स में ये डिवाइड करती है Tropic of Cancer. I hope कि बच्चों आपको ये आंसर समझ में आ गया होगा। तो बच्चों हमारा आज का चैप्टर कंप्लीट होता है और आई होप कि आपको ये समझ में भी आया होगा और आपने एंजॉय भी किया होगा। मिलते हैं next chapter and next solution के साथ एट LearnoHub. LearnoHub free है पर बेस्ट है। Thank you.